नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Dr Pream Medicine में। तो दोस्तों आइए आज हम बात करते हैं Betleods-8 टैबलेट के बारे में। तो दोस्तों Betleods-8 टैबलेट का क्या यूज है, क्या साइड इफेक्ट है, क्या इसका कंपोजिशन है, इसकी पूरी जानकारी के लिए हमारे वीडियो के लास्ट तक बने रहें। तो दोस्तों इसका कंपोजिशन है बेटाहिस्टाइन हाइड्रोक्लोराइड। तो दोस्तों हम बात करेंगे ये किस चीज़ के लिए उपयोग की जाती है। तो दोस्तों बीटाहिस्टाइन जो आमतौर पर वार्टिगो, चक्कर आने, स्थिरता या संतुलन से पीड़ित रोगियों को दी जाती है। यह अक्सर मेनिएरेज रोग के मरीजों को दी जाती है। मेनिएरेज रोग एक ऐसी स्थिति है जिसमें आंतरिक कान के तरल पदार्थ बढ़ाव बढ़ जाता है। मेनिएरेज रोग के लक्षणों में वार्टिगो के दौरे, एक कान श्रवण हानि, साथ में घंटियों बजने की अनुभूति शामिल है। बीटाहिस्टाइन को पहली बार 1970 में मेनिएरेज रोग के इलाज के लिए पंजीकृत किया गया था। यह कई ब्रांड के नामों के उपलब्ध है, जैसे कि बैटिन, बीटावर्ट, बी स्टील, बीटाहिस्ट, सर्कबर्गो, हाइस्कर्स, बीटा सर्क आदि। और दोस्तों बीटाहिस्टाइन व्यावसायिक रूप से 8, 16, 24 और 48 मिलीग्राम की मात्राओं में भी उपलब्ध है। ऐसा माना जाता है कि इसके प्रभाव इसकी मात्रा पर निर्भर करता है, जिसका अर्थ है कि इसकी जितनी अधिक खुराक दी जाएगी उतनी ही अधिक प्रभावी होंगी। दोस्तों इसकी कुछ सावधानियां भी बरतनी होती है। तो दोस्तों बीटाहिस्टाइन का सेवन करने से बचना चाहिए, उसके सेवन सलाह सावधानी से दी जानी चाहिए, जैसे 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चे, गर्भावस्था, अस्थमा, दमा, पेप्टिक अल्सर, पेट में अल्सर। तो दोस्तों हम बात करेंगे इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो, तो दोस्तों हिस्टामाइन के बढ़े हुए स्तरों के कारण बीटाहिस्टाइन एलर्जी, त्वचा से संबंधित अतिसंवेदनशील जैसे झंझनाहट होना और सुन्न पड़ जाना, सांसें छोटी हो जाना, बढ़ी हुई अम्लता के कारण बन सकती है। तो दोस्तों इसी प्रकार की मेडिसिन की जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहें, हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में जरूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा और आपको किस प्रकार की मेडिसिन की जानकारी चाहिए। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। Love you all.